हाई गाईज, वेलकम टू माई चैनल, ब्यूटी स्टाइल लता आल इन वान मैंने आज किया है ये इद मेकप लूट, आईशाडो भी किया है, फलकी ग्रेन टच आईशाडो, तो ये है मेरे आईशाडो तो ये इद मेकप लूट अगर अच्छा लगे तो प्लीज, लाइक, शेयर, कमेंट्स किजिए और सब्सक्राइब किजिए, सब्सक्राइब के बाद इमें जो बेल आइक है न सुप्रिक किजिए, तो मेरा जो भी अपकमिंग वीडियो होगा, उसकी नोटिफिकेशन आपको स सबसे पहले मिल जाएगा, कलर बार का प्राइमर लगा रही हूँ, प्राइमर लगाने से होता है, मेकप लॉंग लास्टिंग होता है, फाउंडेशन में लगा रही हूँ, मेबलीन के 24 आर्स, फुल कवरेज फाउंडेशन, ये टैप टैप करके मैं फेस पे लगा लूँग अच्छे से, नेक और एहर के पास भी मैं अच्छे से लगा लूँगी, मैं कंसिलर नहीं लगा रही हूँ, इसलिए फाउंडेशन आइस के पास अच्छे से टैप टैप करके लगा लूँगी लैक में के रोस पाउड़ा लगा रही हूँ, ये मेरे फाउंडेशन को सेट कर देगा और ओईली और पैची लूँग नहीं होगा, मैं ब्रेश से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी अब मैं मिस किलियर के आइबरो पेंसिल से आइबरो कर लूँगी अब मैं आइबरो ब्रेश से आइबरो को अच्छे से सेट कर लूँगी लिप बम लगा रही हूँ, लिप स्मूथ या मौश्चर रहे अब मैं शुगर पैलेट से आइशेडो बेस कलर आइशेडो लगा रही हूँ अब मैं शुगर पैलेट से मीडियम ब्राउन कलर लगा रही हूँ, यह लाइट करके लगाऊंगी अब मैं आइलिट पे रस्टिक गोल्ड कलर मैं फिंगर से ही लगा लूँगी आइलिट के उपर ब्रिस से मैं थुरा क्लीन कर लूँगी अब मैं मीडियम बर्गंडी कलर लगा रही हूँ, लोवर आइलाशेस के पास अब मैं ग्रीन कलर का आइलिट लगा रही हूँ अब मैं शैंबूर के आइलिट लगा रही हूँ, यह मैं ज्यादा मोटा करके नहीं लगाऊंगी एक्तम पतली सीक लाइन दूँगी आइलेशेस के पास से अब मैं लेकमी के काजल लगा रही हूँ, लोवर आइलिट पर अब मैं यह एनजल ब्रश से नीचे जो काजल लगा है लोवर आइलिट पर जो काजल लगा है उसको श्मच कर लोगा रही हूँ, अब मैं यह एनजल ब्रश अब मैं आइलेशेश करलर से आइलेशेश कर लूँगी शेंबूर के मशकरा लगा रही हूं अब मैं लोवर आइलेशेश में भी मशकरा लगा रही हूं अब मैं मेबलिन के कॉंटर यूज कर रही हूं क्रीम बेजर नोस में में गॉंटर क्रें कर रही हूं चीक पे भी मैं कॉंटर लूँगी जाल जाईन पे भी कॉंटर कर लोंगी अब एक ब्रश है मैं अब ब्लेंड कर लूँगी अछछे सी एक कॉंटर क्योंकि ये क्रीम बेज है अब मैं शुगर पैलेट से कॉंटर यूज करूंगी ये पाउडर फॉर्म में कॉंटर है तो ये क्रीम के उपर पाउडर लगाऊंगी तो और अच्छा सा कॉंटरिंग हो जाएगा और डाक कॉंटरिंग दिखेगा फोर हेड में भी कॉंटरिंग कर रही हूं मैं अब मैं नोज में भी कॉंटर कर रही हूं अब मैं शुगर पैलेट से बलच लगा रही हूं अब मैं मेवलीन के मास्टर क्रोम के हाई लाइटर लगा रही हूं चिक के रिया पे अब मैं अब मैं भी कॉंटर रही हूं अब मैं नोस में लगा रही हूँ, फिंगर से ही मैं नोस पे लगा रही हूँ दूसरे फिंगर से मैं नोस के साइड से क्लिन कर लूँगी अब मैं आइवरो को भी हाइलाइट कर रही हूँ अब मैं शिवाना कलर्स का हाइलाइटर, सिल्वर कलर हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ, आइस के इनर कॉर्नर में अब मैं ब्यूटी ब्लेंडर से होटो के पास क्लिन कर लूँगी और इमें शैंबूर का लिप्स्टिक लगा रही हूँ यह 406, इसका शेड नमबर है अब मैं कलर बार का फिनिशिंग स्प्रे लगा रही हूँ इसको ऐसे पांकी से तुरंती ड्राइ करना है तो यह है मेरा फाइनल लूप यह मैंने आज किया है इद मेकप लूप आईशेडो मेकप लूप किया है यह मैंने आईश मेकप किया है तो गाइस अगर मेरे यह इद मेकप लूप आप लोग को अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेर, कमेंट्स कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब के बाजू में जो बेल आइकन है क्लिक कीजिए तो इज जो पत्सुन झालर राइक, अज़ रखवाद़ को अबाट प्लीज राइक, प्लीजब लूप यह जूप प्लीजब प्लीजब के बाटर का बाटर का लगवाद लूवार कीजए